Hello everyone, welcome to my channel one vision MBBS। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं anastomosis around the knee joint, और आप ये भी कह सकते हैं Genicular Anastomosis. मतलब कि क्या हुआ, जेनिकुलर आर्टरीज के बीच में Anastomosis होता है, मतलब कि जेनिकुलर आर्टरियों का Anastomosis अनदर आर्टरी के साथ होता, होता है, इसीलिए इसे कहते हैं हम Genicular Anastomosis. ओके, तो चलिए आप यहाँ से भी पढ़ सकते हैं, लेकिन ये पढ़ने के लिए आपको पहले हमारी जो लोअर लिम्ब की आर्टरीज है उसका ओवरव्यू होना चाहिए, तो आप वहाँ से अच्छी तरह से समझ सकते हैं। तो चलिए हम पहले ये ले लेते हैं। ओके, तो सबसे पहले देखिए राइट एक्सटर्नल इलियाक आर्टरी, जो हमारी जो राइट एक्सटर्नल इलियाक आर्टरी है वो ये हमारी इंग्वाइनल लिगामेंट को क्रॉस करेगी और बाद में किस में कन्वर्ट हो जाएगी, फीमरल आर्टरी में। फीमरल आर्टरी की हमने देखी थी ना ब्रांचेस, कितनी ब्रांचेस होती है उसकी, डीप ब्रांचेस। ओके, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सिर्फ एक ही बताई है मैंने, कौन सी, प्रोफंडा फीमरस आर्टरी, लेकिन उसकी ब्रांचेस होगी हमारी यहाँ पे जाएगी superior circumflex iliac artery, superior epigastric artery and superior external pudendal artery. Okay, ये हो गई हमारे डीप ब्रांच, कौन सी, प्रोफंडा फीमरस आर्टरी। यहाँ पे होगी डीप एक्सटर्नल प्यूडेंडल आर्टरी और यहाँ पे होगी मस्कुलर ब्रांच। ओके, तो ये हो गए उसकी profunda femoris artery. Profunda femoris artery की हमने तीन ब्रांच पढ़ी थी, कौन सी, lateral cutaneous, lateral circumflex femoral artery, medial circumflex femoral artery and चार परफोरेटिंग आर्टरी। नेक्स्ट हमारी लेटरल सर्कमफ्लेक्स फीमरल आर्टरी की तीन ब्रांचेस, कौन सी, ascending, transverse and descending. Perforating तो हमने पढ़ ली ही, चार ब्रांच होती है। और मीडियल सर्कमफ्लेक्स फीमरल आर्टरी की दो ब्रांच, कौन सी, ascending and transverse branch. Okay, next है देखिए upper, just upper to adductor hiatus femoral artery gives another branch known as descending genicular artery. Okay, और डिसेंडिंग जेनिकुलर आर्टरी हमें दो ब्रांच देती है, कौन कौन सी, एक होती है उसकी आर्टिकुलर ब्रांच, एक होती है उसकी सिफनस ब्रांच। ओके, फिर एडक्टर हाइटस को क्रॉस करने के बाद जो हमारी फीमरल आर्टरी है वो हमारी बैक ऑफ बैक साइड में चली जाती है, मतलब कि Knee joint के पीछे, और किस में कन्वर्ट हो जाती है, हमारी पॉप्लिटियल आर्टरी में कन्वर्ट हो जाती है। और पॉप्लिटियल आर्टरी की, पॉप्लिटियल आर्टरी यहाँ पे कितनी, चार ब्रांच देता है, देती है। ओके, कौन कौन सी, superior lateral genicular artery, okay, lateral side है इसलिए, मीडियल साइड है इसलिए superior medial genicular artery, then inferior medial genicular artery and inferior lateral genicular artery. Okay, and then it divides in the anterior tibial artery and posterior tibial artery. Okay, then posterior sorry popliteal artery है किस में कन्वर्ट हो जाती है, एंटीरियर साइड पे anterior tibial artery and posterior side पे पोस्टीरियर टिबियल आर्टरी, इसलिए यहाँ पे देखिए डॉटेड बनाई हुई है। ओके, देन जो हमारी एंटीरियर टिबियल आर्टरी है वो दो ब्रांच देती है, कौन कौन सी? Anterior tibial recurrent and posterior tibial recurrent. और जो हमारी पोस्टीरियर टिबियल आर्टरी है वो एक ब्रांच देती है कौन सी? Circumflex fibular artery. Okay, means कि आप कह सकते हैं सर्कमफ्लेक्स फिब्यूलर ब्रांच। तो ये हो गई हमारी आर्टरी का ओवरव्यू। अब देखते हैं कि जो हमारी Anastomosis around the नी कहाँ कहाँ पे होता है। ओके, यहाँ पे हम कितने चार Anastomosis देखेंगे। ओके, तो चलिए पहले से स्टार्ट करते हैं। तो चलिए पहले जो ये डिसेंडिंग जेनिकुलर ब्रांच आर्टरी है उसकी जो आर्टिकुलर ब्रांच है वो किसके साथ Anastomosis करेगी? वो Anastomosis करेगी हमारी सुपीरियर मीडियल जेनिकुलर आर्टरी के साथ। और जो डिसेंडिंग जेनिकुलर आर्टरी की दूसरी सिफनस ब्रांच है वो Anastomosis करेगी हमारी इंफीरियर मीडियल जेनिकुलर आर्टरी के साथ। ओके, तो ये दो Anastomosis. फिर इस तरफ जो हमारी सुपीरियर लेटरल जेनिकुलर आर्टरी है वो Anastomosis करेगी हमारी descending branch of lateral circumflex femoral artery के साथ। और जो हमारी inferior lateral glue sorry genicular artery है वो Anastomosis करेगी हमारी एंटीरियर टिबियल आर्टरी और पोस्टीरियर टिबियल आर्टरी की ब्रांचेस कौन कौन सी? Anterior and posterior tibial recurrent and circumflex fibular artery. तो चलिए आप यहाँ पे इस तरह से बता सकते हैं। ओके, तो चलिए मैंने आपको कहा था ना हम चार Anastomosis पढ़ने वाले हैं, कौन कौन से? फर्स्ट हो गया ये हमारा कौन सा हो गया, ये हो गया हमारा, चलिए यहाँ से देखते हैं, ये हो गया हमारा फर्स्ट, तो ये हो गया हमारा सेकंड। ओके, फिर यहाँ पे ये हो गया हमारा थर्ड और ये हो गया हमारा फोर्थ। तो चलिए, तो यहाँ से आपने अच्छी तरह से समझ लिया, तो अब यहाँ पे देखते जाते हैं। ओके, तो देखिए ये है हमारी कौन सी है, ये है हमारी फीमरल आर्टरी, ये हो गई हमारी पॉप्लिटियल आर्टरी। ओके, तो ये देखिए पॉप्लिटियल आर्टरी की ब्रांचेज यहाँ पे देखिए, फीमरल आर्टरी की यहाँ पे ये है medial circumflex femoral artery, perforating, देखिए ये है हमारी perforating artery, sorry profunda femoris, ये हमारी परफोरेटिंग आर्टरीज, ये हमारी लेटरल सर्कमफ्लेक्स फीमरल आर्टरी, ये उसकी ascending transverse and descending branch. Okay, तो चलिए डिसेंडिंग ब्रांच है। ओके, और ये हमारी डोटेड वाली है हमारी पॉप्लिटियल आर्टरी। पॉप्लिटियल आर्टरी की ब्रांचेस ये हो गई हमारी कौन सी, inferior superior lateral genicular, ये हो गई हमारी सुपीरियर मीडियल जेनिकुलर, ये हो गई हमारी इंफीरियर मीडियल जेनिकुलर और इंफीरियर लेटरल जेनिकुलर, और ये हो गई पोस्टीरियर टिबियल, और ये हो गई हमारी एंटीरियर टिबियल, और ये उसकी ब्रांचेस हो गई। ओके, तो चलिए लाइन टू लाइन Anastomosis देखते जाते हैं। तो पहला Anastomosis कहाँ पे बना था हमारा? सुपीरियर मीडियल जेनिकुलर आर्टरी और जो डीप डिसेंडिंग जेनिकुलर आर्टरी है उसकी आर्टरी आर्टिकुलर ब्रांच के बीच में। ओके, तो ये वाला हो गया हमारा articular branch of descending genicular artery. Second anastomosis कहाँ बना था हमारा? Inferior lateral sorry inferior medial genicular artery और सिफनस ब्रांच के बीच में। ओके, तो इंफीरियर मीडियल जेनिकुलर आर्टरी और saphenous branch of descending genicular artery. Third बना था हमारा descending branch of lateral circumflex femoral artery और सुपीरियर लेटरल जेनिकुलर आर्टरी के बीच में। ओके, तो चलिए यहाँ पे descending branch of lateral circumflex femoral artery और सुपीरियर लेटरल जेनिकुलर आर्टरी। और जो फोर्थ Anastomosis था वो था हमारा इंफीरियर लेटरल जेनिकुलर आर्टरी और anterior and posterior recurrent and circumflex fibular artery के बीच में। ओके, तो ये हो गया हमारा फोर्थ। चलिए यहाँ पे इम्पोर्टेंट लैंडमार्क दिया है कि कहाँ कहाँ पे Anastomosis होता है। तो जो हमारा फर्स्ट Anastomosis था ये वाला, वो कहाँ पे होता है? मीडियल साइड पे होता है and above the condyle. Okay, condyle के ऊपर होता है। जो सेकंड था हमारा वो भी मीडियल साइड पे होता है और कहाँ पे होता है? बिलो द कॉन्डाइल, तो ये कॉन्डाइल के नीचे होता है। फिर थर्ड था वो हमारा लेटरल साइड पे है और lateral side and above the condyle, and fourth है हमारा लेटरल साइड पे और बिलो द कॉन्डाइल. ओके, तो आपको एग्जाम में ये चारों लिखने हैं और ये डायग्राम अच्छी तरह से यहाँ पे उसके नाम आर्ट मतलब कि जो ब्रांचेज है उसके नाम के साथ बनाना है। ओके, तो आपको यही डायग्राम बनाना है और यही लिखना है एग्जाम में। ओके, तो this is the all about of anastomosis around knee joint. अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को share भी करें। और अगर आपको ये चार्ट चाहिए तो डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दी है, आप वहाँ से ले सकते हैं और हमें सोशल मीडिया ग्रुप पे फॉलो भी कर सकते हैं और जहाँ से आप हमारे साथ अटैच रहेंगे। ओके, और आप हमें वहाँ पे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। Thank you everyone, thank you for watching this video and keep watching.